मैं रामेश्वर परशाद मीना करोली जिले से हूँ और मुझे शरीर में कमजोरी होने के कारण मैं परिशान था मैंने नाराना होस्पीटल जैपुर में दिखाया तो जाच मैं पाया गया कि शरीर में पी लिया था पीलिया की वज़े से लीवर में खरावी थी और लीवर खरावी के और इसका दर बढ़ गया था कि पीट में भी पानी भरने लग गया पेरों में भी सूजनाने लग गयी थी डॉक्टर राहुल राजी ने मुझे लगातार दवाया दी और मैं दवाया लेता रहा पांचे मेने में ठीक रहा बारे मेने ठीक रहा लेकिन कमजूरी हमेशा बनी रही डॉक्टर साब से मैंने फिर कहा कि डॉक्टर साब कोई राहत नहीं मिल रही है तो डोक्टर साब ने ये कहा कि ये लीवर ट्रांस्पलांट ही इसका एक बिकल्ब है लीवर ज़्यादा खराब हो चुका है शुरुआत में तुनका लीवर बहुत अच्छा काम कर रहा था लेकिन पिछले एक बिर साल से लीवर फेलियर के लक्षण उनमें दिखाई देने लगे जैसे कि पेट में थोड़ा पानी आ गया और जो लीवर फंक्षन टेस्ट होते हैं उनमें खराबी आने लगी यह एक आए एनर करके टेस्ट होता है वो भी धीरे-धीरे करता बढ़ने लगा तब हम आप मैं ऐसा लगा कि अब चूकी लिवर फेलियर इन में स्टार्ट हो चुका है तो इन उन्होंने मुझे लीवर देने का के लिए कहा डॉक्टर ने कही कि आपका खून गुरॉब बेनो भाई का कोई का मिल जया है जे देवतायात मैंने भाई से मैंने भूल दिया कि मैं दूंगा भाई मेरो तेरे की खूने और उनके जब हमने टेस्टिंग की तो उनका लिवर ट्रांस्प्लांट के बाद का जो हॉस्पिटर का समय था वो भी काफी अच्छा बीत और दस दिन में वह इतने स्वस्थ हो गया कि हमने उन्हें घर भेज दिया और सभी मरीजों को मैं यह संदेज देता हूं कि अपनी बीमारी का समय पर डाइगनॉस करवाए अगर ऐसी सम अश्या है तो घबरा है नहीं जीवन में ट्रांस्प्लांट कोई सामाने सी बात हो गई है आज कल और बहुत अच्छे से नाराना होस्पिटल अपनी टीम के साथ और के साथ बहुत अच्छा ध्यान देते हैं यहां मैं एक संदेश यह भी देना चाहता हूं कि जैसे ही अबर फेल होने का इंतजार नहीं करना चाहिए कि भई पेशन को पीलिया तेज हो गया या पेशन बहुत कमजोर हो गया या पेट का पानी बहुत जादा बढ़ गया क्योंकि अगर लिवर फेलियर की एडवांस स्टेज में आज हम कहते हैं कि एक अगर हम एंड स्टेज आ ही है उस समय तक अगर हम ट्रांस्प्लांट का वेट करता हैं तो रिजल्ट अच्छा नहीं आता है और हमने यहां पर देखा कि जैसे इनका लिवर फेलियर स्टार्ट हुआ और तूकि है मेडिकल मैनेजमेंट पे थे उसके बाद भी इनका लिवर खराब हो रहा था तो हमन है उन्हें थोड़ा जल्दी लिवर ट्रांस्प्लांट की सलाह दी और वह काफी जल्दी लिवर ट्रांस्प्लांट करा के रिकवर हुए और आज वह बहुत फस्त महसूस कर रहे है